नमस्कार दोस्तों संध्या वेज कीचन में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज मैं आपके साथ बहुत ही टेश्टी वेज कीमा की रेसिपी लेकर के आई हूँ तो चलिए देख लेते कि इस रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है तो यह हमने मेडियम बाली सोया वड़ी ले ली है तो इसे हमें पहले अच्छे से धो लेना है तो जिसके लिए हम ले रहे हैं यह गुन-गुना पानी और इसको डाल देंगे इसमें और इस तरीके से इसे थोड़ा सा भिगा देंगे अच्छी तरीके से ताकि जो हमाई तरीके से भीग गई है एक बड़ी को हम चेक कर लेते हैं कि फूली है कि नहीं तो यह देखिए इस तरीके से हो गई है मतलब अच्छी तरीके से फूल गई है तो इसे हमें निकाल देना हैं दूसरे बतन में तब अब हमें इसे इस तरीके से अच्छे से निचोड निचोड कर एक बर्तन में निकाल करके इसे रख लेना है तो सारी बढ़ियों को हम इसी तरीके से निचोड लेंगे इसका पानी पूरा निकाल देना है तो सारी बढ़ियों को हमने इस तरीके से निकाल करके रख लिया है एक बर्तन में यह आप देख सकते हैं और एक दबा कर आपको दिखा देती हूं यह देखिए पूरी बड़ी हमारी पहुत ही बढ़िया तरीके से फूल गई है बिल्कुल ही इसमें गाठे नहीं है एक मिक्सी का जाल लेंगे और उसमें हमें डाल देना है इन बड़ियों को हम इन्हें दो ब पहँगे और करी हमें और यह इसमें निकाला लेना है कि की तो दोनों प्रॉट्ट हमें पीशे करके त्यार कर लिया है और और आप हमें इसी मिक्सी जार में और शपलों H तेल गरम होने के लिए हीट आने लग गई है तेल हमारा गरम हो गया है इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा जीरा को थोड़ा सा इस तरीके से हिला लें दो बारी कटी हुई प्यास जालेंगे प्यास को बहुत ही बढ़िया तरीके से भूलना है तो तब बिकुल सुनेरी हो जाए प्यास जब तक आपको भूलना है प्यास को इस तरीके से तो यह लिजिए फ्रेंस हमारी प्यास जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से भून गई है आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा बिल्कुल गोल्डन हो गई है, तो प्यार्ष को आपको इसी तरीके से धूलना है, आधा चमाच खल्डी पाउडर, गयास को थोड़ा सधीरे कर देंगे, एक बड़ा चमाच धनिया पाउडर, एक छोटा चमाच लाल मेच्ची पाउडर, इन सारे समागरियों को अच्छी तर बड़ा लेना है, गैस की सुयम को तेज कर देना है, और इसे अच्छी तरीके से पका देना है मसाले को, तो यह देख लीजिए, मसाला भी हमारा बहुत ही बड़िया तरीके से पक चुका है, चारो तरफ से तेल छोड़ने लग गया है, अब इसमें डाल देना है दही, तो बहुत ही चलती दही फटनी लग जाता है, इसे इस तरीके से अच्छी से चला लेना है, ठोड़ी देर इसे और पका लेना है, दही को भी डालने के बाद, अब इसको तेज कर देंगे, तो यह आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़िया हमारी पकर के तयार हो गई है, बड़ गज़ा निकाल देना है इक बत्तन में, फिर से आď आपका तो खाथ चला दिया या और एक चम मत तेल डाल दिया है, तो उस बड़ी तो मटर नकाल दो है, बून में मतर बवाइब तरीके से भून गया है तो इसमें हमें डाल देना है यह अपनी बढ़ी जो हमने भून करके रखें है इस तरीके से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इसमें हमें डाल देना है पानी खोड़ा सा पानी हम इसमें और डालेंगे तो इसमें पानी के कोई माप नहीं है कि आपको पानी कितना डालना है बास आप अंदाजेस से पानी डाल दीजिए ढख देंगे इसे इस तरीके से इसे खोल लेते हैं और एक बार इसे इस तरीके से चला लें नमक शाद के अनुसार डालेंगे इससे पैदेख़ भी अमने चमिज नमग डाला था मिक्स करेंगी रखन टाएंगे तो घुक करेंगे गराम मसाला डालेंगे फिर से इस तरीके से मिक्स कर देंगे बहुत ही बढ़िया कीमा वन करके तयार होता है जरूर बनाएगा आपको बहुत पसंद आने वाला फिर से ढखकन से थोड़ा सा कवर कर देंगे गरम हसाला ढानने के बाद बस आपको इसे दो-तीन मिनट ही पकाना है तो यह आप इसके कलर देख सकते हैं कि कितना प्यारा आया है बहुत ही बढ़िया हमारा कीमा पकर के तयार हुआ है यह कीमा जो है अच्छे तरी के तयार हो ग दे दे और इसमें हमें ड़org जीरा है एम स्जगा ओ आहसरी के तरीकर से पका यह जीरे को अब हमें अब हमें इगयास को बंध का देने हैं और अब इसमें डाल लेने थोड़ी से लाजमेशी परड़ ऑb करने हम फिर से खोल देना है जो यह हमने तड़का तयार किया है रुम सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन पर क्लिक कर दीजे ताकि जो भी नए नए रेसीपी के वीडियो ले करके आती हूं आपको सबसे पहले मिले